अगर आप इस तरीके से पौधे पर फूल लेना चाहते हैं तो दोस्तों आप अपने छोटे पौधे पर बहुत ज़्यादा फूल ले सकते हैं। आज हम बात कर रहे हैं जास्मिन यानी कि मोगरा प्लांट की। गर्मियों के मौसम में ये पौधे देंगे आपको लगातार फूल। तो हेलो एंड नमस्ते दोस्तों, India green garden YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम जास्मिन के पौधे की केयर के बारे में जान लेते हैं। आप देख सकते हैं जो पौधे आप देख रहे हैं सामने, ये दो पौधे हैं और इन दोनों पौधों की ही ग्रोथ बहुत अच्छे से चल रही है, क्योंकि हमने कुछ दिन पहले इन पौधों की प्रूनिंग की थी और प्रूनिंग कर देने के बाद में जो अपडेट निकल के आया है वो देखिए बहुत अच्छा निकल के आया है। अगर आपके पौधे पर ग्रोथ नहीं हो रही है, फूल नहीं आ रहे हैं, तो आपको करना ये है कि सबसे पहले आप अपने पौधे की प्रूनिंग करें। ये हमारा पहला काम है प्रूनिंग करने का। और इसके अलावा हमें दूसरा काम ये करना है कि इस पौधे में हमें थोड़ी नमी बनाए रखनी है और आपको ये ध्यान रखना है इस पौधे को आप ज़्यादा धूप में ना रखें। सुबह आप इस पौधे को एक से दो घंटे के लिए आप धूप में से छोड़ सकते हैं। उसके बाद में आप इसे ऐसी जगह रखें जहाँ पर इस पौधे पर छाया बनी रहे। तीसरा काम हमें ये करना है कि पौधे की हमें गुड़ाई करनी है और गुड़ाई कर देने के बाद में जो फर्टिलाइज़र मैं आपको बताने वाला हूँ वो फर्टिलाइज़र आपको डालने हैं और उसके बाद में जो अपडेट निकल के आएगा वो इस तरह का अपडेट आपके सामने निकल के आएगा। तो चलिए अब जान लेते हैं हम इस फर्टिलाइज़र के बारे में। तो फर्टिलाइज़र जास्मिन के पौधे के लिए बनाने के लिए हमने यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, ये जो मेरे हाथ में आप देख रहे हैं इसमें हमने दो चीज़ें ली हुई हैं। तो ये दोनों काम करती है कि पौधे पर फूल खिलाने का भी काम करेगी और पौधे की ग्रोथ बढ़ाने का भी काम करेगी। ये चीज़ें हमें लेनी है। तो मेरे हाथ में आप देख रहे हैं ये है दोस्तों एन पी के उन्नीस उन्नीस उन्नीस। तो इससे हमारे जो पौधे की ग्रोथ है वो बहुत तेज़ी से बढ़ती है। अब दूसरी चीज़ जो हमने ली है ये है दोस्तों पोटास। पोटास से हमारे पौधे पर फूल आने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। तो हमने ये दोनों चीज़ें ली हुई हैं, एक चम्मच पोटास और एक चम्मच एन पी के उन्नीस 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 ली है। 500 ग्राम पानी में हमने इसे डाल लिया है और अच्छी तरीके से हम इसे घोल करके लगभग 10 से 15 मिनट इसे हम रख देंगे। उसके बाद में हम इसे यूज कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों पूरे 15 मिनट हो चुके हैं और इसे हम अपने पौधे में अब इसे घोल करके डाल देंगे। पौधे पर सबसे ज़्यादा फूल लेने का सबसे आसान तरीका ये आपको मैंने बताया है। तो चलिए अब इसको हम डाले लेते हैं।
और दोस्तों, अभी तक आपने हमारा चैनल ये सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमसे जुड़ने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों, मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में। Thank you.